चलिए इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि Heron's Formula की मदद से हम triangle के area को कैसे पता करते हैं। लेकिन हम इस फॉर्मूले का यूज ही क्यों करें, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये उठता है। तो आइए इस बात को पहले हम अच्छे से समझते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास एक triangle है, एक triangle है जिसका हमें यहाँ पे बेस दिया हुआ है और हाइट दिया हुआ है। जैसे कि मान लेते हैं इस triangle का हमें यहाँ पे बेस कुछ सिक्स सेंटीमीटर दे रखी है और इसकी जो हाइट है ये फोर सेंटीमीटर दे रखी है। अब अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि अगर हमें इस triangle का बेस पता है और हाइट पता है तो क्या हम इसका area पता कर सकते हैं? तो आप बोलेंगे हाँ, इसका area तो हम लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा half times base times height के बराबर। यानी क्या? यानी क्या कि हम बोल सकते हैं कि इस triangle का जो area होगा वो हो जाएगा equal to equal to half times half times इसका बेस यानी कि सिक्स सेंटीमीटर टाइम्स इसकी हाइट यानी कि फोर सेंटीमीटर के बराबर इंटू फोर। सिक्स फोर ज़ा होता है twenty four, twenty four divided by two यानी कि ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर इसका area हो जाएगा। अब आइए यहाँ पे एक दूसरा केस लेते हैं। मान लीजिए कि हमें एक triangle दिया हुआ है जिसका हमें ना ही हाइट पता है और ना ही इसका बेस पता है, लेकिन हमें इसके तीनों sides की लेंथ पता है। मान लेते हैं इनका जो तीनों sides का लेंथ है वो कुछ ए, बी और सी है। लेकिन अब यहाँ पे हम इस फॉर्मूले का यूज़ कर नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे ना ही इसकी हाइट दी हुई है ना ही बेस दिया हुआ है। तो हम क्या करें? तो ऐसे सिचुएशंस में हम लोग Heron's फॉर्मूले का यूज़ करते हैं कि जब हमें किसी भी triangle, triangle का ना बेस दिया हो और ना ही हाइट दिया हो, सिर्फ उसके तीनों sides की लेंथ पता हो, तब जाके हम Heron's फॉर्मूले का यूज करेंगे। अब Heron's formula होता क्या है, तो आइए इससे पहले समझते हैं। तो Heron's formula के लिए हमें पहले एक चीज़ यहाँ पे डिफाइन करनी होगी। हम एक क्वांटिटी यहाँ पे लेते हैं जिसको हम S का नाम देते हैं, S, जो कि दिए हुए triangle का सेमी पेरीमीटर होता है। और इसकी वैल्यू क्या होगी? तो सेमी पेरीमीटर यानी कि पूरे पेरीमीटर का sum of all three sides divided by two के बराबर, A plus B plus C divided by two. पूरे पेरीमीटर का जब हम हाफ कर देंगे, उसके एग्जैक्ट हाफ वैल्यू लेंगे, तो हमें इस क्वांटिटी S की वैल्यू मिल जाएगी। अब Heron's formula हमें बोलता है कि अगर हमें इस triangle का, इस दिए हुए triangle का यहाँ पे area पता करना हो कि इसने कितना स्पेस यहाँ पे ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है, तो उसकी वैल्यू हो जाएगी, उसकी वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी इक्वल टू area, ये area हो जाएगा equal to square root of, square root of S, ये जो एस हमने यहाँ पे निकाला ये एस, एस टाइम्स S minus of यहाँ पे क्वांटिटी आएगी टाइम्स फिर से एस माइनस यहाँ पे एक क्वांटिटी आएगी और फिर से एस माइनस और यहाँ पे एक और क्वांटिटी आएगी। और वो क्वांटिटीज क्या होंगी तो वो मैं आपको अभी बताता हूँ। ये हमें एक पैटर्न दिख गया, ये है S minus S minus something times S minus something times S minus something. और ये जो तीनों वेकेंट स्पेसेस है यहाँ पे, ये तीनों sides की वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे, यानी कि S times S minus A times S minus B times S minus C के बराबर। इसका डेरिवेशन हम बाद में जाके देखेंगे, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। और इसको डिराइव करने के लिए हमें मेनली पाइथागोरस थ्योरम और बहुत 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 सारे अलजेब्राइक मैनिपुलेशंस की ज़रूरत होती है जो आप कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम बस इस फॉर्मूले को समझने पे ध्यान देते हैं। तो Heron's formula ने हमें ये formula दे दिया जो कि थोड़ा यहाँ पे हो सकता है भारी भरकम लग रहा होगा, लेकिन यकीन मानिए जब अभी हम इसको यूज़ करेंगे तो इसको यूज़ करना काफ़ी सिंपल है। एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूँ कि ये formula क्या है। तो Heron's formula हम तब यूज़ करते हैं जब हमें triangle का हाइट और बेस पता नहीं होता है, क्योंकि अगर हाइट और बेस पता हो या फिर किसी भी तरीके से अगर हम उस triangle का हाइट और बेस पता कर ले तब तो हम डायरेक्टली इस फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर सिर्फ जब हमें तीनों sides दी हुई हो तब हम Heron's formula का यूज़ करेंगे। और इसको यूज़ करने के लिए हम पहले एक क्वांटिटी डिफाइन करेंगे एस, जो कि इस triangle के सेमी पेरीमीटर का काम करेगा। सेमी पेरीमीटर यानी कि पेरीमीटर का, इसके पेरीमीटर का हाफ, यानी कि a plus B plus C sum of all sides divided by two, और फिर उसको यूज करके हम इसका area पता कर सकते हैं जिसके वैल्यू हो जाएगी square root of S times S minus A times S minus B times S minus C के बराबर। आइए यहाँ पे एक छोटा सा एग्जाम्पल कर लेते हैं ताकि इस फॉर्मूले को हम आराम से और अच्छे से समझ पाएँ। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हम एक triangle ले लेते हैं, कुछ ऐसा हमने एक triangle ले लिया जिसका हमको हाइट और बेस पता नहीं है। इसके तीन sides की लेंथ दी हुई है, यह है हमारा 9 यूनिट्स के बराबर, यह है 11 यूनिट्स के बराबर और यह है 16 यूनिट्स के बराबर। तो Heron's formula लगाने के लिए पहले हमें इसका सेमी पेरीमीटर कैलकुलेट करना होगा, यानी कि एस की वैल्यू। तो इसका एस हो जाएगा equal to sum of all sides divided by two, यानी कि 9 plus 11 plus 16 whole divided by 2, यानी कि 9 प्लस 11 हुआ 20, 20 प्लस 16 हुआ 36 डिवाइडेड बाई 2, यानी कि 18 के बराबर। अब एक बार हमें एस की वैल्यू मिल गई तो आइए अब हम Heron's formula में सारे वैल्यूज डाल देते हैं। तो इसका area हो जाएगा, इसका यहाँ पे area हो जाएगा square root of square root of S times S minus A times S minus B times S minus C, यानी कि 18 टाइम्स 18 टाइम्स 18 माइनस 9 एक साइड, ये हो गया इसका एक quantity, times 18 minus 11, 18 minus 11 times 18 minus 16 के बराबर, 18 माइनस 16 के बराबर इसकी वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी और इस पूरे का हम यहाँ पे स्क्वायर रूट ले लेंगे। आइए इसे कैलकुलेट करते हैं। तो ये हो जाएगा square root of 18 times 18 minus 9 तो 9 हो जाएगा, 18 माइनस 11 7 हो जाएगा और 18 माइनस 16 यानी कि ये 2 के बराबर हो गया। अब इसे हम लिख सकते हैं स्क्वायर रूट ऑफ 18 और 2 को हम आपस में कंबाइन कर देते हैं तो 18 टू ज़ा 36 होता है, 36 टाइम्स 9 जो का त्यों आ जाएगा और 7 भी जो का त्यों आ जाएगा, यानी कि ये हमें यहाँ से दे देगा equal to square root of 36 times square root of 9 times square root of 7। अब देखते हैं कि इसकी वैल्यू यहाँ पे क्या होगी। तो स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 36 यानी कि 6, स्क्वायर रूट ऑफ 9 यानी कि 3 और 7 एक परफेक्ट स्क्वायर है नहीं तो इसको तो हम जो का त्यों लिख देंगे। तो 6 टाइम्स 3 हुआ 18 यानी कि 18 times square root of 7 unit square इस दिए हुए triangle का यहाँ पे area हो जाएगा। तो आई थिंक अब आपको एक सेंस मिल गया होगा कि कब और कहाँ पे हमें Heron's Formula यूज़ करना है। और मान लीजिए अगर इसी triangle का हमें sides ना देने के बजाय इसकी हाइट और इसकी बेस लेंथ सिर्फ दी होती तब तो हम आराम से half times base times height करके इसका area पता कर लेते। लेकिन वैसे केसेस में जब हमें हाइट नहीं पता हो या फिर इसका हाइट निकालना मुश्किल हो तब Heron's Formula बड़े काम में आता है।